नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के समय में diabetes mellitus, जिसे आम भाषा में शुगर की बीमारी भी बोला जाता है, एक बहुत ही सामान्य बीमारी बन चुकी है। इस बीमारी को यदि हम चाहें तो सिर्फ डाइट प्लान से ही कंट्रोल कर सकते हैं और इसके अलावा कुछ मेडिसिन्स लेकर भी इसे कंट्रोल किया जाता है। यदि हम डाइट प्लान में बात करें तो जितनी भी चीज़ें हमें खानी चाहिए उनसे हमें कम कैलोरी मिलनी चाहिए और जितनी हम कैलोरी कम लेंगे उतना ही उस डाइट प्लान को अच्छा माना जाता है, जिससे कि कम कैलोरी होगी और कम शुगर बनेगी और वहाँ पर हमें किसी भी तरह की गोली लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यदि तब भी कंट्रोल नहीं होता है तब हमें वहाँ पर गोली लेने की आवश्यकता पड़ती है। तो आइए दोस्तों देखते हैं कुछ ऐसे फल जो कि शुगर के लेवल को कंट्रोल करने में काफ़ी हद तक महत्वपूर्ण बताए गए हैं, उन फलों के बारे में जाना जा, जानते हैं। वैसे तो फलों में फल मीठे होते हैं तो हम समझते हैं कि फलों में शुगर होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। कितना भी मीठा फल हो उसमें शुगर का अमाउंट हमेशा कम ही होता है। तो देखते हैं कैसे कैसे फल हमें फ़ायदा कर सकते हैं। पहला है कीवी। कीवी को देखने से ग्रीन कलर का होता है और जब हम इसे खाते हैं तो ये ब्लड का शुगर जो लेवल है उसको कंट्रोल करता है। इसलिए इसको हम अपनी एक फ्रूट में डेली लाइफ स्टाइल में इंक्लूड करें तो ये हमें शुगर में काफ़ी फ़ायदा पहुंचाता है। दूसरा जामुन। जामुन या जामुन की छाल या जामुन के सूखे हुए बीज को पीस कर और उनका एक चूरन बना के और उस चूरन को डेली दो समय या एक समय सेवन करने से शुगर में बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने के लिए मिले हैं। तो जितने भी हमें ये जो देसी दवाई देने वाले मिलते हैं, हमने देखा है कि ज़्यादातर वो लोग जामुन के बीजों का या जामुन के पत्तों का या जामुन के छालों का इस्तेमाल करते हैं। तो आप भी इनका इस्तेमाल इस तरह से कर सकते हैं। उसके बाद में आता है कमरख। ये एक कमरख का फल है, तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं सब्जी के रूप में या फिर आप जिस तरह भी इसे खाते हैं उस तरह से शुगर को कंट्रोल करने में काफ़ी फ़ायदेमंद है। Then अमरूद। अमरूद कब्ज की समस्या भी दूर करता है और साथ में विटामिन ए, विटामिन सी और इसमें डाइटरी फाइबर भी होते हैं।
और इसका जो ग्लूकोज इंडेक्स है वो भी काफ़ी कम होता है। ग्लूकोज इंडेक्स का मतलब कि ये कम शुगर बनाता है, इसमें शुगर नहीं होता है, तो अमरूद भी वहाँ शुगर वाले मरीज खा सकते हैं। उसके बाद में बेरीज। बेरीज आम तौर पर उपलब्ध नहीं होती है, लेकिन जो लोग इन्हें ले सकते हैं उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। ब्लैक बेरीज या रेड बेरीज, रेड बेरीज जैसे कि स्ट्रॉबेरी या ब्लैक बेरीज, इनमें अच्छी मात्रा में फ्री रेडिकल्स, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि शरीर से डिटॉक्सीफाई करते हैं और हानिकारक तत्वों को बाहर निकालते हैं और साथ ही साथ ये शुगर को भी मेंटेन करने में फ़ायदा करते हैं। Then सेब। सेब एक बहुत ही अच्छा फल है जो कि पेट को भी साफ रखता है, पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है। सुबह आधा सेब काला नमक से काला मिर्ची डाल के खाने से पाचन तंत्र हमारा मजबूत बनता है, लीवर भी मजबूत बनता है और साथ में ये शुगर नियंत्रण करने में भी काफ़ी फ़ायदा करता है। अनानास, पाइनएप्पल। अनानास डायबिटीज़ के रोगियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है क्योंकि इसमें antiviral, antibacterial, anti inflammatory properties होती है। एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज जब हमें मदद करती है, जब भी मौसम बदलता है तो रोग होने की ज़्यादा संभावना होती है, तो उस स्थिति में इस तरह की चीज़ें हमें काफ़ी फ़ायदा प्रदान करती है। रोगों के होने से पहले यदि इन्हें लिया जाए तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। उसके बाद में आठवें नंबर पर आता है नाशपाती। शुगर के मरीज नाशपाती का फल भी खा सकते हैं। नाशपाती शुगर रोगियों के लिए बेस्ट स्नैक है। स्नैक का मतलब ऐसे फल जो खाने के आधे एक घंटे पहले या बाद में खाए। इसमें अच्छी मात्रा में विटामिन, फाइबर होते हैं। विटामिन शरीर को मजबूती देते हैं, फाइबर्स पेट को मजबूत बनाते हैं, डाइजेशन पाचन तंत्र को, डाइजेशन को मजबूत बनाते हैं। Then तरबूज। तरबूज खाने में मीठा होता है, हमें लगता है कि इसकी जो शुगर है वो ज़्यादा होती है, लेकिन इसका यदि ग्लाइसेमिक जो लोड है वो कम होता है, इसलिए इसको शुगर मरीज आराम से खा सकते हैं और इसको थोड़ा संतुलित मात्रा में ही लेना चाहिए। Then कटहल। कटहल में vitamin A, C, thiamine, riboflavin, niacin, calcium, potassium, iron, manganese, magnesium, जैसे बहुत पोषक तत्व होते हैं, जैसे कि इसमें बताया गया है काफ़ी तरह के विटामिन्स है, काफ़ी तरह के एलिमेंट्स, मिनरल्स है। तो काफ़ी सारी चीज़ें विटामिन मिनरल की यहाँ मिल जाती है कटहल से। और यह है साथ में डायबिटीज़ के जो इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाता है जिन मरीजों में कि उन्हा उनका इंसुलिन से भी नहीं डायबिटीज़ सुधर रहा होता है, उन मरीजों में भी इसका रिजल्ट अच्छे देखने को लिए मिला है। तो इस तरह से इन फलों एवं सब्जियों का सेवन करने से हम कुछ हद तक शुगर में आराम पा सकते हैं। इसके अलावा शुगर कंट्रोल करने के अपने कुछ अलग नियम होते हैं, जैसे कि रो <clears throat> रोज़ाना व्यायाम करना, जिससे कि कैलोरी का उत्सर्जन हो, यानी कि कैलोरी शरीर से बाहर निकले और शुगर ऑटोमेटिकली कम हो। इसके अलावा यदि मरीजों में नहीं नियमित होती है शुगर डेली डाइटरी कंट्रोल से या डेली एक्सरसाइज से, उन मरीजों में फिर टैबलेट इस्तेमाल करना चाहिए। लेकिन हम यदि चाहें तो कम भोजन कर कर, भोजन में कम कैलोरी वाली चीज़ें लेकर भी शुगर को नियंत्रित कर सकते हो और धीरे धीरे छः महीने साल भर में ये नियंत्रित हो जाती है। उसके बाद में ये काफ़ी समय तक नहीं दिखने को मिलती है। तो दोस्तों, इस तरह से हम शुगर में काफ़ी हद तक फ़ायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें और आगे भी हम इस तरह की सूचना प्रदान करते रहेंगे। Thank you friends.